हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम इस video में जानने वाले हैं, यदि गर्भवती महिलाएं अपने सपने में एक प्यारी सी लौकी को देखती हैं तो इसका क्या मतलब होता है। कई सारी प्रेग्नेंट लेडीज़ों का ये क्वेश्चन रहता है, हमें अपने sapne mein Loki दिखाई देती है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों इस video में आज हम दादी नानी के आधार पर इस video में सारी जानकारी आप लोगों से शेयर करना चाहते हैं। video को एंड तक देखिएगा क्योंकि ये video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस चैनल पर pregnancy से रिलेटेड, pregnancy में सपनों से रिलेटेड वीडियोस आती रहती है। दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत खुशी मिलती है सारा एक्सपीरियंस शेयर करने में। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। होता क्या है, जब एक महिला गर्भवती होती है तो उसमें हार्मोन्स का जो स्तर होता है बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव उसका बना रहता है। ये जो सपने आते हैं जब हम किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा दोस्तों सोच विचार करते हैं या फिर हम सोने के टाइम पर किसी चीज़ को सोच लेते हैं, जैसे माइंड में हमारे कोई भी चीज़ चल रही है तो भी आपको उससे रिलेटेड ही आपको सपने आ सकते हैं। बात करते हैं वहीं दोस्तों स्वप्न शास्त्र की माने या फिर जो हमारे बूढ़े बुजुर्ग हैं उनका मानना ये है, यदि गर्भवती स्त्रियां अपने सपने में एक प्यारी सुंदर लौकी को देखती हैं तो दोस्तों आने वाले समय में उनके उन्हें लड़की की प्राप्ति होने वाली होती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपने सपने में एक प्यारी सुंदर लौकी को देखा है जो पूरी तरह सही है, उसका आकार पूरी तरह सही है, तो दोस्तों आने वाले समय में ये आपको दर्शा देता है कि आपको लड़की होने वाली है। कई हद तक दोस्तों ये सही भी सपने साबित होते हैं। बात करते हैं यदि आप गर्भ अब गर्भवती हैं, यदि आप अपने सपने में कटी हुई लौकी को देख रही हैं, मान लीजिए आप आप या फिर स्वयं लौकी को काट रही हैं या फिर सब्जी बना रही हैं, तो दोस्तों ये थोड़ा अशुभ संकेत होता है। ऐसा मा, ऐसा माना जाता है, हमारी दादी नानी बताती भी हैं। गर्भवती स्त्रियां अगर अपने सपने में कोई भी सब्जी को काट रही हैं, चाहे वो लौकी की हो, चाहे वो बैगन हो या फिर फूल गोभी हो, ऐसी कोई भी सब्जी काट रही हैं तो दोस्तों ये थोड़ा अच्छा संकेत नहीं माना जाता है क्योंकि हमारे पे, पेट में हमारा जो बेबी होता है वह पल रहा होता है। ऐसे समय पर हम कोई भी चाकू से चीज़ काटते हैं तो दोस्तों अशुभ माना जाता है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें दोस्तों और आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। बात करते हैं यदि आपको ख़राब सड़ी हुई लौकी दिखाई देती है तो दोस्तों आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। ये संकेत आपको थोड़ा आ, मतलब पहले ही सावधान रहने को बोलते हैं कि आपके आने वाले समय में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। जब भी दोस्तों आपको ख़राब या कटी हुई सड़ी हुई लौकी दिखाई दे तो दोस्तों आपको पहले ही सावधान रहने की ज़रूरत है क्योंकि अक्सर प्रेग्नेंट लेडीज़ों को ऐसे सपने आया करते हैं। तो इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें। बात करते हैं अगर दोस्तों आपको कोई लौकी जैसे कि दे रहा है या फिर आप मार्केट से ख़रीद रही हैं तो ये आपके लिए बहुत शुभ संकेत है। ये आपको पहले ही दर्शा देता है कि आपके घर में नन्ही मुन्नी पुत्री आने वाली है। क्योंकि हम लौकी को अगर कोई दे रहा है तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि लौकी देना, लौकी खरीदना बहुत ही शुभ संकेत होता है। आने वाले समय में आपको लड़की होने के ये संकेत आपको देता है। दोस्तों बात करते हैं यदि आपने खेत में लगी हुई लौकी देखी है, बहुत सारी लौकी देखी है या फिर पेड़ पे लगी हुई लौकी देखी है तो ये चीज़ भी आपके लिए शुभ है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि लौकी का आकार बिल्कुल सही होना चाहिए, लौकी कटी कटी हुई या फिर सड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। अगर आपने पेड़ पे लगी हुई या फिर खेतों में बहुत सारी लौकी देखी है दोस्तों तो ये आपके लिए सबसे अच्छा शुभ संकेत है, क्योंकि ऐसे सपने हर किसी को नहीं आते। अगर आपको ऐसे सपने आते हैं दोस्तों, एक लौकी को देखती हैं सुंदर आकार में, तो दोस्तों आने वाले समय में आपको लड़की होने के संकेत देते हैं। साथ ही आपको धन लाभ होने के ये भी संकेत देते हैं, क्योंकि सही आकार में कोई भी चीज़ हम देखते हैं तो हमें धन की प्राप्ति भी होती है। तो दोस्तों I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर वहीं आप आ, सोने के जस्ट बाद ये सपना देखती हैं तो दोस्तों इसका कोई मतलब नहीं हो सकता, क्योंकि सोने के टाइम पर हम जिस किसी चीज़ को सोच लेते हैं दोस्तों तो भी हमें ऐसे सपने आ सकते हैं। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अगर आपको तीन बजे से लेकर सुबह छः बजे तक ये सपने आते हैं तो इन सभी का मतलब ज़रूर होता है। तो दोस्तों आप इसी से सेंस लगा सकती हैं। तो दोस्तों I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें कि हमारा चैनल किसी भी जेंडर प्रेडिक्शन को बढ़ावा नहीं देता। इस video में सारा एक्सपीरियंस लोगों का जो रहा, जो हमारी दादी नानी बताती हैं, तो वही चीज़ शेयर की गई है। लेकिन मेरा हमारा मतलब बेटा या बेटी में भेदभाव करना बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की वीडियोस आती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में।